गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स आज का हमारा जो लेसन है यह इंटर्मेट और एडवांस लेवल के लिए है और यह जो पोजिशन नहीं डिसकवर अटेक हम करते हैं कहां पर बहुत ही सिंपल है कोई भी एक कवर रहता है और कवर हट कर जो भी अटेक होता है उसे हम डिसक विख्लिक फाने तो यह इससे कि थे करें और यह जैसे में यहांपर किन कोब कर नहीं होगा तो उसके बाद हम यहां पर são किकर पार चेकर करें तो यह जो है एक एक्सेंपल है इसके बाद जितने भी आएंगे सब आपको मैं यहां पर आप लोगों के लिए प्रॉब्लम्स दे रहाँ आप लोगों इन्हें मैं दे रहाँ यहां पर माफ किजेगा यह फर्स्ट पोजिशन था सेकेंड पोजिशन आप लोगों के लिए पहला वाला मैंने आपको एक्जांपल के रूप में दिखाया तो यह भी जो है वाइट वाइट डिस्कवर एटक है यहां पर ब्लैक को एक बहुत बड़ा लॉस हो इसके बाद फूर्थ पोजिशन वाइट टू प्ले डिस्कवर एटक वीडियो को यहां पर पॉस्ट कीजिए और उसके बाद आप लोग इसका एंसर रिखिए एक और पोजिशन है यहां पर देखिए ब्लैक के वाइट के किंग को चेक पड़ा हुआ है तो किस तरह वाइट जो यहां पर अपने डिस्कवर एटक से अपना जो चेक को बचाएगा बलकि ब्लैक को बहुत बड़ा लुकसान भी कर देगा यहां पर जैसे पजल पीछे जाता रहेगा तो पजल हो रहे हैं यहां से थोड़ी कठी नहीं यहां पर तो यहां पर भी जो वाइट टू प्लेट डिस्कवर एटक है सोच यह बहुत ही बैद्रें कॉम्मिनिशन है यहां पर उसके बाद हम और पजल पर जा रहे हैं यहां पर भी वाइट डिस्कवर एटक वीडियो को बस पॉस कीजिए और पूरी तरह से पूरा एंसर आप लोग लिखे यहां पर वाइट टू प्लेट डिस्कवर एटक यह नाइटीन इंडर रेटिंग लेवल का पजल है सोच यह सोच का पूरा एंसर लिखिये और यह हमारे सबसे आखरी पजल है यह भी वाइट टू प्लेट डिस्कवर एटक है सोच का पूरा एंसर लिखिये यहां पर यहां पर मुझे लगता है कि ब्लैक का किंग जो है चेक्मेट हो जागा चाहिए पूरा एंसर आप लोग लिखिये सोच कर पूरे एंसर थैंक्यू सो मच यह हमार आखरी पजल था तो आशा करता हूं आप लोग सभी जो है अपने अपने एंसर में लिखकर भेजेंगे थैंक्यू